छियासठ दिनों तक चलने वाली ये यात्रा 6200 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। मणिपुर, नागालैंड, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, bihar, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात से होते हुए अंत में महाराष्ट्र में जा थमेगी। भारत बंद का आह्वान हो चुका है। जैसा कि किसानों और केंद्र के बीच गतिरोध जारी है, 2020-21 के विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व करने वाले कृषि संघों के गठबंधन संयुक्त किसान मोर्चा एसकेएम ने किसानों की कई अधूरी मांगों का हवाला देते हुए शुक्रवार को भारत बंद का आह्वान कर दिया, जिसमें उनकी फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी की कानूनी गारंटी। उत्तर प्रदेश में पूर्व भारतीय सहयोगी राष्ट्रीय लोक दल यानी आरएलडी एनडीए में शामिल हो गया, जिससे पश्चिमी जिलों से बचते हुए अपना रास्ता बदलने के लिए मजबूर होना पड़ा। जो यात्रा 20 मार्च को समाप्त होनी थी वो अब 10 मार्च के आसपास ही समाप्त होगी, जिससे राहुल और पार्टी मशीनरी को लोकसभा अभियान के लिए अधिक समय मिल सकता है। सफल भारत जोड़ो यात्रा के इस दूसरे चरण में वैसा उत्साह नहीं पैदा हुआ और इसमें कई स्पीड ब्रेकर्स का भी सामना करना पड़ रहा है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की घोषणा के साथ कि उनकी पार्टी अकेले लोकसभा चुनाव लड़ेगी, तृणमूल कांग्रेस के साथ सीट बंटवारे की बातचीत विफल हुई। यात्रा के bihar चरण की शुरुआत से पहले जदयू अध्यक्ष और bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, जो भाजपा विरोधी इंडिया अलायंस के ही संस्थापक के रूप में माने जा रहे थे, एक सदस्य थे, उन्होंने भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन में लौटने के लिए भाजपा के साथ सरकार बना ली है। अब आते हैं खबर पर। कांग्रेस सांसद और राष्ट्रीय जनता दल यानी कि RJD नेता 30 जनवरी को Purnea में एक रैली को संबोधित करने वाले थे। ये RJD नेता और कोई नहीं, tejashwi yadav हैं। लेकिन tejashwi वहां नहीं पहुंच सके क्योंकि ईडी ने एक दिन पहले उनसे घंटों पूछताछ की। अब दोनों नेता कैमूर जिले छेनछांव गांव में दोपहर करीब ढाई बजे शुरू होने वाली रैली को संबोधित करेंगे, लेकिन उससे पहले ही tejashwi yadav Rahul Gandhi के साथ कैंपेन करते हुए नजर आए। इस रैली के साथ विपक्षी दलों का जो गठबंधन है वो हफ्तों की बुरी खबरों के बाद कुछ स्पष्ट राजनीतिक संदेश देने की तलाश में जरूर है। इस बीच महाराष्ट्र में सीट बंटवारे की बातचीत पर आगे बढ़ने का कोई संकेत नहीं है। पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस टीएमसी ने लंबे समय से किसी भी जमीनी समझौते से बाहर निकलने का विकल्प चुना, जिससे कांग्रेस और वाम दलों को अपने मुद्दों पर विचार करना बाकी जरूर है। भाजपा और एनडीए के खिलाफ अपने हमले की लाइन के साथ ही ये देखना होगा कि क्या Rahul Gandhi और tejashwi bihar में सीट बंटवारे की स्थिति पर स्पष्टता प्रदान कर पाते हैं। दोनों दल 2014 से सहयोगी है। भारत में आशावाद की भावना पैदा करते हुए समूह बनाना और इसे एक दिशा देना, यही उद्देश्य रहा।
इस हफ्ते के अंत तक ही भाजपा राष्ट्रीय परिषद की बैठक के साथ विपक्षी गुट के लिए समय बहुत महत्वपूर्ण है, जिसमें मतभेदों को हल करना शामिल है, रणनीति और सीट्स पर सहमति होनी है और अपने कार्यकर्ताओं को जुटाना भी शामिल है। इस बीच शाम को कांग्रेस की यात्रा UP के चंदौली जिले में प्रवेश करेगी। तो मार्च के दौरान राहुल की इस रैली में पहली बार एआईसीसी महासचिव priyanka gandhi भी शामिल होंगी। शुक्रवार को अपने bharat jodo nyay yatra के साथ चंदौली जिले के नौबतपुर सीमा से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करेंगे। एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम में अपना दल नेता पल्लवी पटेल ने भी घोषणा की है कि वो Rahul Gandhi की इस यात्रा में शामिल होंगी। खैर, नए समीकरण बन रहे हैं, लोकसभा चुनाव सामने है। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Rahul Gandhi की इस यात्रा के बारे में क्या कुछ सोचते हैं जरूर लिखें। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए जुड़े रहिए Jansatta के साथ। शुक्रिया।